स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel health7 में। फ्रेंड, न्यूबॉर्न बेबी को या जो हमारे छोटे बच्चे हैं, क्या उन्हें बॉटल से दूध पिलाना चाहिए या बॉटल से दूध पिलाने पे क्या-क्या नुकसान हो सकता है, या फिर हमें बच्चे को कटोरी चम्मच से दूध पिलाना चाहिए या कप और ग्लास से, बच्चे के लिए बेहतर क्या रहेगा, हमारे बच्चे के अच्छे स्वास्थ्य के लिए, हमारा बच्चा कम बीमार पड़े और बच्चे का ग्रोथ अच्छा हो सके, बच्चे का वजन बढ़ सके और बच्चे के शरीर में दूध लगे, क्योंकि दूध लगने से यही मतलब है कि बच्चा स्वस्थ रहे। तो फ्रेंड्स, आज हम सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, आप वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि ब्रेस्ट फीड अगर माँ अपना करा रही है तो वो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर किसी कारणवश माँ ब्रेस्ट फीड अपना नहीं करा पा रही है, क्योंकि बहुत सारे रीज़न होते हैं कि कभी माँ को दूध नहीं आ रहा है या माँ को आ, ऑपरेशन हो गया है या फिर माँ बैठ नहीं पा रही है बहुत, या माँ के आ, ब्रेस्ट में गांठ हो गया है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से माँ दूध नहीं पिला पाती है। तो आज हम लोग सब कुछ इसमें कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले कि हम ये बात कर लें, अगर आप गांव से होंगे तो आपने ये देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं माँ उन्हें अपना दूध पिलाती हैं, फिर जब माँ को लगता है कि ठीक है अब हमें बच्चे पे कुछ और अप्लाई करना चाहिए, तो उस समय माँ आप देखते होंगे छोटी सी गिलासी रख लेती हैं, गिलासी में दूध डाल के बच्चे को फिर वो माँ पिलाती हैं, या फिर थोड़ा बड़ा बच्चा होता है उसको गिलास में पिला देती हैं, मतलब वहाँ पे बॉटल यूज बिल्कुल भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि जो बॉटल हम लोग यूज कर रहे हैं उसे यूज करना किस हद तक सही है। तो फ्रेंड्स, जो बॉटल होता है उस पर एक लेयर लगा होता है, एक परत होता है जब हम नया नया बॉटल ख़रीद के लाते हैं, लेकिन एक से दो बार हम बॉटल को धुल दे रहे हैं तो फिर वो लेयर निकल जाता है, उसके बाद वो बॉटल बहुत ही नुकसानदायक होता है। बोतल से दूध पिलाने पे क्या होता है कि हमारे बच्चे का पेट कभी भी साफ़ नहीं रहता। दूसरा ये भी होता है कि हमारा बच्चा जब दूध पी रहा होता है तो अगर बॉटल में पाँच मिनट से ज़्यादा हम दूध रख दें तो फिर बच्चे को उससे एक महक सी आने लगती है और बच्चा दूध नहीं पिएगा, बार-बार बॉटल निकाल देगा या थोड़ा सा पी के छोड़ देगा। तो पेरेंट्स को लगता है कि बच्चे का पेट भर गया है, लेकिन फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है, वो सिर्फ बॉटल की वजह से होता है। अगर हम बॉटल को ठीक से ना धोएं, बॉटल धोने का तरीका होता है कि आपको बॉटल सरफ मिला करके गर्म पानी में 10 मिनट कम से कम उबालिए, उबाल करके फिर उसको अच्छे से धो लिए और एक बार फीड कराने के बाद फिर आपको नेक्स्ट ऐसे ही धुलना है। या फिर आप अच्छे क्वालिटी का बॉटल यूज करिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उसको आपको नहीं धुलना है, उसको भी आपको धुलना। अगर अच्छे क्वालिटी का आप बॉटल यूज करेंगे तो बच्चे के लिए थोड़ा ठीक होगा, उससे महक वाली जो शिकायत है वो नहीं आएगी। दूसरा, जो बॉटल पे जो निप्पल लगा होता है जिसे बच्चा सक करता है, जो लोकल मार्केट में जो बॉटल मिलती हैं वो बहुत ही, उससे बच्चा जब सक करता है तो आप देखते होंगे कि बच्चे के यहाँ पे बड़ा जोर पड़ता है, यहाँ एक मूवमेंट होता है, ये नसें हिलती हैं। तो फ्रेंड्स, यही आगे चल करके हमारे बच्चे को मतलब दिमागी तौर से बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देता है और बार बार बच्चे का सर दर्द करता है। ये नसें बार बार बच्चे की फटती हैं, शुरू में उनके बॉटल से दूध पीने का नतीजा होता है। लेकिन अगर हम वही अच्छे क्वालिटी का बॉटल यूज करें, जैसे एवेंट का बॉटल हम यूज कर ले, तो उसका जो निप्पल होता है वो बिल्कुल माँ के ब्रेस्ट की तरह होता है। बच्चा उससे जब दूध खींचता है तो ये जान लीजिए कि बच्चे को यहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं होता, आसानी से मतलब लगता है कि बस माँ के ब्रेस्ट से पी रहा है और उससे महक भी नहीं आती। लेकिन धोने वाला जो प्रोसेस है आपको ऐसे ही धोना है। तो फ्रेंड्स, बॉटल से दूध पिलाना बहुत ही नुकसान होता है कि प्लास्टिक से बच्चे को दूध पिलाना ही नहीं चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक जो होता है वो कैंसर का घर होता है और ये बच्चे के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। आप अवॉइड करें बॉटल से दूध पिलाना। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि कटोरी चम्मच। तो जो हमारे न्यूबॉर्न बेबी हैं, आपको क्या करना है कि अगर किसी कारणवश दूध नहीं बन रहा है तो उन्हें आप कटोरी चम्मच से दूध पिलाएं। शुरू में जब बच्चा आपका गोद में है, दो दिन, चार दिन, दस दिन का है, तो आप छोटा सा चम्मच लीजिए, उसको आधे आधे चम्मच बच्चे के यहाँ पे लगाइए। यहाँ पे जब आप लगाएंगे तो आप देखेंगे बच्चा धीरे धीरे खुद ही खींचेगा दूध, चूसेगा अंदर। फिर धीरे धीरे जैसे जैसे आपका बड़ा बच्चा हो रहा है वैसे वैसे आप दूध की क्वांटिटी भी बढ़ा दीजिए और चम्मच का आकार भी थोड़ा बड़ा ले लीजिए। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि कुछ बच्चे होते हैं जो चौथे पाँचवें महीने में बैठने लगते हैं, लेकिन कुछ बच्चे छठवें सातवें में बैठते हैं। तो जब आपका बच्चा बैठने लगे उस समय आप कप ले लीजिए या छोटा सा ग्लास ले लीजिए, आप उसको बच्चे मतलब उससे बच्चे को दूध पिलाइए। उससे बच्चा दूध पीने की आदत डाल लिया तो आगे चल करके बच्चा दूध पीने में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, आसानी से बच्चा दूध पी लेगा। लेकिन फ्रेंड्स, आपको ये ध्यान देना है कि मार्केट में आजकल बहुत फैंसी टाइप के कप और गिलास आ रहे हैं, तो आपको सब नहीं कि प्लास्टिक ऊपर से लगा हो या नीचे प्लास्टिक का लेयर हो, आप ऐसा कुछ ले लें, बिल्कुल नहीं। आपको स्टील, प्योर स्टील का ही बर्तन यूज़ करना है बच्चों के लिए। वो बच्चों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। बच्चे अगर उससे दूध पी रहे हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि जब भी हम अपने बच्चे को बॉटल से दूध पिलाते हैं तो हमें ये भी देखने को मिलता है कि आगे चल के जब हमारा बच्चा दो साल, ढाई साल, तीन साल का हो जाता है तो भी वो बॉटल का लत नहीं छोड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये बच्चे के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं, क्योंकि उस समय हमारा बच्चा बड़ बड़ा हो चुका रहता है, बच्चा पूरी तरीके से डेवलप हो चुका रहता है, बच्चा हमारा उस समय पढ़ रहा होता है, लिख रहा होता है, खेल कूद रहा होता है, एक्टिविटी कर रहा होता है। ऐसे में अगर बच्चे के दिमाग पे जोर पड़ेगा वो बॉटल के दूध खींचने से, तो फिर बच्चे के लिए वो ठीक नहीं होगा। तो इसीलिए आप अपने बच्चे को कटोरी चम्मच से ही दूध पिलाइए या फिर आप ग्लास कप से दूध पिलाइए, ताकि आगे चल के आपका बच्चा उसी से दूध पिए और बच्चे के लिए बेहतर रहे। तो फ्रेंड्स, हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.
Friends, ये देखिए कि बच्चे को कटोरी चम्मच से दूध कैसे पिलाते हैं, ध्यान से देखिए आप लोग। ये छोटी सी बच्ची है, ये देखिए कैसे दूध पी रही है, बहुत एकदम आराम से पी रही है। आप जब भी इसको दूध पिलाएं छोटे बच्चों को तो आप ज़रूर नीचे कुछ लगा लें ताकि कुछ भी मतलब कि गिरने ना पाए कपड़े पे। ये देखिए ऐसे आपको दूध पिलाना है, थोड़ा थोड़ा दूध करके पिलाना है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स क्या होता है, छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत ही मतलब आराम से दूध पिलाना पड़ता है, नहीं तो फिर क्या होता है कि दूध अटक भी सकता है। तो आप बहुत देखिए, ये देखिए ध्यान से देखिए कैसे बच्ची पी रही है, आप लोग ध्यान से देखिए, ये ये देखिए, देखिए बिल्कुल। फ्रेंड्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, thank you so much.